So hello and welcome back to my channel guys, I am back with another video. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TVS RONIN के बारे में, जो कि TVS का एक न्यूली लॉन्च बाइक है। ये अभी अभी लॉन्च हुआ है, TVS ने इसे अभी अभी उतारा है। सो, हम इसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, सारे स्पेसिफिकेशन, सारे Features के बारे में बात करेंगे और इसमें कौन कौन से कौन कौन से मॉडल्स अवेलेबल हैं और कौन कौन से मॉडल्स के अंदर आते हैं, वो सारे सारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। सो वीडियो को पूरा देखिए, स्किप ना करें। सो, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको आगे के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। सो गाइज़ आगे हम चलते हैं वीडियो में, बाइक के बारे में बात करते हैं और इसका Exhaust Sound भी हम लोग सुनेंगे और लास्ट में इसके Price के बारे में भी बात करेंगे। ऑन रोड एक्स रूम जो भी इसके सारे प्राइजेज हैं उसके सारे सारे मॉडल्स के Price के बारे में बात करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज़ ये है TVS RONIN और इसका ये फ्रंट लुक है, आप देख सकते हैं, बहुत ही मैसिव और बहुत ही क्लासी सा इसका लुक है। और हमेशा की तरह हम फ्रंट से स्टार्ट करेंगे, इसके ब्रेक से स्टार्ट करते हैं हम लोग। सो गाइज़ आपको फ्रंट में थ्री थ्री हंड्रेड एम एम के डिस्क ब्रेक्स मिल जाते हैं जो कि विथ ए बी एस आते हैं और इस बाइक के अंदर आपको डुअल चैनल ए बी एस मिलता है। और ये अप साइड डाउन फ्रोक्स मिल जाते हैं जो कि आपको गोल्डन फिनिश के साथ में मिलते हैं, जो कि इसका बहुत ही बड़ा हाईलाइट है। और साथ ही इसके टायर्स की बात की जाए तो यहाँ पर आपको वन टेन बाई सेवेंटी के सेवेंटीन इंचेस टायर्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छे ग्रिप के साथ में आते हैं। सो, ये आप उसको ऑफ रोडिंग में भी यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल सिटीज़ में भी आप उसको आराम से यूज़ कर पाएंगे। ये बाइक को कुछ इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है और यहाँ पर आपको छोटा सा प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है सस्पेंशन के पास में, ताकि मड एरिया थोड़ा वहाँ पे कम रहे। सो गाइस अगर इसके हेडलैम्प की बात की जाए तो आपको L E D T shaped signature position lamp दिख जाता है जो कि बहुत ही प्यारा और बहुत ही बहुत ही स्टाइलिश सा बनाया गया है। और इसके हेडलैम्प के आपको रिंग में ग्रे कलर आपको देखने मिल जाता है। और ये इसके टर्न इंडिकेटर जो कि फुल्ली एलईडी आते हैं और बहुत ही क्लासी और बहुत ही मस्त लग रहे हैं, जो आपको बीएमडब्ल्यू में देखने को मिलते हैं वही यहाँ पे टच यहाँ पर TVS ने भी डाला है। और इसका साइड ग्लासेस बहुत ही स्टाइलिश साइड ग्लासेस दिए गए हैं, देख सकते हैं आप। और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल लीवर्स TVS प्रोवाइड करने लगा है, तो ये बहुत ही बढ़िया एक फ़ीचर हमको लगता है। और उसका क्लच पुल भी बहुत ही लाइट सा है, सो आपको क्लच पुल करने में बहुत इतना कुछ ज़्यादा फोर्स लगाना नहीं पड़ेगा। और यहाँ पर आपको Features बटन देख सकते हैं आप, पास लाइट, टर्न इंडिकेटर स्विच, और यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन बटन मिल जाता है जो कि ये टॉप एंड वेरिएंट में ही आता है। और इस साइड आप देख सकते हैं इंजन किल स्विच और ये मोड चेंज करने का, क्योंकि बाइक के अंदर आपको दो मोड मिल जाते हैं, रेन और एम्बर। सो और यहाँ पर आपको हज़ार स्पीड भी मिल जाता है जो कि बहुत ही अच्छी बात है। बड़ी बाइक्स में अब TVS ये सब Features दे देने लगा है। सो तो गाइस इसका जो हैंडल बार है बहुत ही अलग तरीके से डिज़ाइन किया गया है, आप देख सकते हैं इसका स्पीडोमीटर एकदम साइड में कर दिया गया है। और ये इसकी कीज़ बहुत ही स्टाइलिश से कीज़ है। की के अंदर आपको टी टी का एक मार्क दिखेगा, जो सिग्नेचर एक तरीके से बोल सकते हैं कि हाँ ये रॉनिन के लिए अलग से बनाया गया की है। और चलिए इसका स्पीडोमीटर ऑन करके देखते हैं आपको इसके अंदर क्या क्या Features देखने मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको इसका फुली डिजिटल आपको मिल जाता है, इसके अंदर आपको स्मार्ट कनेक्टिविटी मिल जाती है क्योंकि ये टॉप एंड वेरिएंट है। और इसमें रेन और अर्बन दो मोड्स आपको मिल जाते हैं, ट्रिप मीटर्स मिल जाते हैं। और इन्फॉर्मेशन बटन को आप तीन या चार सेकंड तक अगर उसको होल्ड करके रखेंगे। तो गाइस यहाँ पर वॉइस कमांड यहाँ पर एक्टिवेट हो जाता है, जिससे आप इसको वॉइस कमांड दे सकते हैं, navigation turn by turn navigation दे सकते हैं और इनकमिंग कॉल अलर्ट भी इसके अंदर दिखता है, ए बी एस मोड इसके अंदर है, मतलब भर भर के Features इस गाइस बाइक के अंदर। और गाइस ये देख सकते हैं उसका टैंक कैपेसिटी 14 लीटर का टैंक कैपेसिटी मिल जाता है इसके अंदर आपको। और ये बाइक का बहुत ही प्यारा लुक है गाइस, मेरे को पर्सनली बहुत प्यारा लगा ये लुक। और इसके अंदर आपको ट्रिपल टोन करने भी मिलता है, तो ये बहुत ही प्यारा लगता है देखने में भी। और जब सड़कों पर चलता है तो लोग पलट के ज़रूर देखते हैं। सो गाइस आप देख सकते हैं टी वी एस का लोगो मिल जाता है आपको, वो भी थ्री डी में। और यहाँ पर आपको लेग गार्ड देख सकते हैं, आपको पूरा मेटल ब्लैक फिनिश में मिलता है, जो कि बहुत ही हार्ड मटेरियल के साथ में और हैवी मटेरियल के साथ में बना हुआ आपको मिलता है। सो गाइस इसके बाइक के डायमेंशंस आप देख सकते हैं, length, width, height, wheel base, ground clearance सब आप देख सकते हैं, कर्व वेट सब आपको दिख जाएगा वहाँ पे। और यहाँ पे इसके साइड काउल्स आप देख सकते हैं, यहाँ पर सिल्वर फिनिश मिल जाती है। साइड में आपको रोनिन लिखा हुआ मिल जाता है, नीचे की तरफ आपको dual tone colour, triple tone colour मिल जाता है। और इसका सीट हाइट भी अच्छा खासा है, आराम से चला सकते हैं आप इसको। आपको ब्राउन कलर में पूरा सीट देखने मिल जाता है, को जो कि बहुत ही अच्छा है और बहुत ही स्टाइलिश है। उसका ग्रैब हैंडल आप इसको एसेसरीज से चेंज भी करवा सकते हैं अगर आप करवाना चाहें तो। वैसे तो ये बहुत ही हार्ड मटेरियल के साथ में आपको प्रोवाइड किया जाता है कंपनी के द्वारा, पर फिर भी आप इसको अगर आप करवाना चाहते हो तो आप करवा भी सकते हैं। और आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर इंजन कट ऑफ सेंसर मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया Safety feature है आपके लिए और ये बहुत हेल्प करता है ऐसे मतलब चीज़ों में। और देख सकते हैं आप इसका पूरा ब्लैक फिनिश के साथ में आपको इंजन देखने मिलता है बाइक के अंदर। और ये फुट रेस्ट देख सकते, छोटा है पर ठीक है। और यहाँ पर आपको पूरा रबर ट्रीटमेंट के साथ में मिलता है। और ये इसका साड़ी गार्ड, क्योंकि अब बी एस सिक्स बाइक्स में यहाँ कंपलसरी कर दिया गया है। सो गाइस यहाँ आपको पूरा चेन कवर्ड मिलता है, एकदम आपको उसका मेंटेनेंस नहीं रखना पड़ेगा। मड एरिया में बिल्कुल आप चला सकते हैं आराम से इसको। और इसका रेयर लुक बहुत ही शानदार रेयर लुक के साथ में आपको बाइक प्रोवाइड की जाती है। और इसके टेल लैम्प आप देख सकते हो, फुल्ली एलईडी टेल लैम्प है और बहुत ही स्टाइलिश है इसका टेल लैम्प है। ये आपको जो इसका जो रेयर मडगार्ड होता है वो आपको पूरा फाइबर फिनिश में मिलता है। और इसके ये जो टर्न इंडिकेटर्स आपको एलईडी में मिलते हैं, फुल्ली एलईडी आपको मिल जाते हैं। देख सकते हैं आप इसका साइड लुक ले सकते हैं। साइड रेयर लुक आपका बहुत, ये बाइक बहुत ही बढ़िया लगती है देखने में, साइड लुक से भी बहुत ही मस्त लगती है। सो गाइस और अगर इसके एग्जॉस्ट की बात की जाए तो इसका Exhaust Sound हम लास्ट में सुनेंगे बिल्कुल। और इसके रेयर ब्रेक्स की बात की जाए तो आपको टू फोर्टी एम एम के डिस्क ब्रेक्स मिल जाते हैं, जो कि फुल्ली ए बी एस हैं। मतलब बाइक के अंदर आपको डुअल चैनल ए बी एस मिल जाता है। टायर साइज़ की बात की जाए तो वन थर्टी बाई सेवेंटी का टायर मिल जाता है रेयर में आपको। ग्रिप भी आप इसका देख सकते हैं कितना सही है। ऑफ रोडिंग के हिसाब से बाइक को एकदम डिज़ाइन किया गया है। और आपको रेयर में मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाता है, जो कि सेवन स्टेप एडजस्टेबल है। तो आपको सात सात स्टेप तक इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। और टायर अगर भी आपको उसके पास में मिल जाता था कि इस पर अगर आप मड एरिया में गाड़ी चला रहे हैं तो एटलीस्ट वो उसका जो मड है वो उस पर नहीं आएगा।
तो सेफ्टी का तो बहुत ध्यान रखा गया है गाड़ी के अंदर। और ये इसका फुट रेस्ट देख सकते हैं आप, साइड लुक ले लो इसका। और बाइक के अंदर आपको किक नहीं मिलेगी। और अगर इसके इंजन की बात की जाए तो आपको single cylinder four stroke four valve के साथ आपको ये इंजन दिया जाता है। और two twenty five point nine C C का इंजन है, ऑयल कूल्ड है। और Max Power इसके बात की जाए तो twenty point four P S का पावर है इसके अंदर। और टॉर्क की बात की जाए तो nineteen point ninety three newton metre का टॉर्क मिलता है। सो गाड़ी का परफॉर्मेंस बहुत ही फाड़ होने वाला है गाइस। अगर आप इसको चलाएंगे तो आपको बिल्कुल बहुत मज़ा आने वाला है। सो सो गाइस चलिए इसका अब Exhaust Sound सुन लेते हैं कि इसका Exhaust Sound कैसा है। इसके बाद हम इसके Price के बारे में भी हम बात करेंगे। चलिए गाइस, बाइक के अंदर आपको वन टच स्टार्ट मिलता है। सो गाइस आप इसका हाई बीम और लो बीम भी आप इसका चेक कर सकते हैं। इसका ये इसका लो बीम है और इसको मैं हाई बीम पे स्विच करता हूँ। देखिए इसका हाई बीम है, देख सकते हैं आप कितना पावरफुल है। ये रात में आपको समझ में आएगा क्योंकि अभी दिन है तो ये समझ में नहीं आ रहा। गाइस इसका जो Ex-Showroom price है वो one lakh sixty eight thousand seven hundred five hundred rupees है और उसका जो on-road price है वो two lakh nineteen hundred eleven rupees है। सो गाइस आप ये गाड़ी चेकआउट कर सकते हैं। मैंने आपको शोरूम के डिटेल्स भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं, जाके आप चेकआउट करके कांटेक्ट कर सकते हैं। और मैं मिलता हूँ आपको किसी नए रिव्यू वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।